हेलो बच्चों, let's read this question. The question says if one strand of DNA has the nitrogenous base sequence as ATCTC, what would be the complementary RNA strand sequence? तो इस क्वेश्चन में बताना है कि अगर DNA nitrogenous base का सीक्वेंस ये है तो आरएनए स्ट्रैंड सीक्वेंस क्या होगा। तो पहला जो दे रखा है ATCTU, दूसरा TTAGU, थर्ड दे रखा है UAGAG, लास्ट है AACTG। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सबसे पहले जो है इस क्वेश्चन में हम बात करते हैं कि कॉन्सेप्ट की, कि कॉन्सेप्ट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है। ट्रांसक्रिप्शन की बात करें तो ये जो है एक प्रोसेस होता है। क्या होता है, ये जो है एक प्रोसेस होती है जिसमें फर्स्ट स्टेप यहाँ पे होता है, कह सकते हैं the transcription process is the first step in gene expression. Gene expression. अब यहाँ पे क्या होता है, सेगमेंट ऑफ DNA जो है, सेगमेंट ऑफ DNA जो है कॉपीड होता है इनटू आरएनए, यानी कि DNA से क्या बनेगा यहाँ पे आरएनए। अब यहाँ पे बात करें DNA में जो है, DNA जो होता है, ये जो यहाँ पे DNA होता है ये मेनली थ्री जो है कंपोनेंट से बना हुआ होता है। पहला होता है शुगर। शुगर स्पेशली यहाँ क्या होता है, D oxy, D oxy ribo, D oxy ribose जो है होता है, जो फाइव कार्बन शुगर होता है। दूसरा यहाँ पे एक फॉस्फेट ग्रुप होता है, क्या होता है, फॉस्फेट ग्रुप होता है। एंड तीसरा जो है यहाँ नाइट्रोजनस, नाइट्रोजनस जो है बेस होता है। अब नाइट्रोजनस बेसिस में क्या आती है, एडेनिन आता है, थाइमिन आता है, उसके बाद साइटोसिन आता है, ग्वानिन। अब उसी तरह अगर हम आरएनए में बात करें तो आरएनए में भी जो है थ्री कंपोनेंट होते हैं। आरएनए के केस में क्या होता है, जो शुगर होता है, शुगर वो राइबोज होता है। क्या होता है, ये राइबोज होता है। और यहाँ पे फॉस्फेट ग्रुप भी होती है। क्या होता है, फॉस्फेट जो है ग्रुप होता है, नाइट्रोजन बेसिस होती हैं। और ये बेसिस क्या होती हैं, ये होता है एडेनिन। उसके बाद DNA में देखें तो यहाँ थाइमिन होता है, लेकिन आरएनए में क्या होता है, उसकी जगह यूरेसिल, फिर उसके बाद साइटोसिन एंड ग्वानिन होता है। अब यहाँ पे हमें इस क्वेश्चन में दे रखा है कि DNA has the nitrogen basis sequence as A T C T C. तो हमने अभी देखा कि आरएनए के केस में क्या होता है, टी की जगह यहाँ पे ए की जगह ए जो होता है, एडेनिन जो है यहाँ पे DNA के केस में बात करें तो ये बाइंड करता है किसके साथ, थाइमिन जो है उसके साथ बाइंड करता है। उसके बाद यहाँ पे साइटोसिन जो होता है वो ग्वानिन के साथ करता है। लेकिन अब यहाँ पे आरएनए में क्या होता है, एडेनिन जो है बाइंड करेगा यूरेसिल के साथ। तो यहाँ पे एडेनिन जो है ये DNA का है, ये क्या है, DNA का स्ट्रैंड है। और यहाँ पे हमें पूछा गया है आरएनए के लिए, तो आरएनए में क्या हो जाएगा, एडेनिन की जगह क्या हो जाएगा, यूरेसिल, क्योंकि हम आरएनए की बात कर रहे हैं। तो हमने अभी देखा कि अगर आरएनए के केस में क्या हो जाता है, यूरेसिल हो जाता है जो बाइंड करेगा किसके साथ, एडेनिन के साथ। उसके बाद थाइमिन है तो थाइमिन के साथ कौन बाइंड करता है, एडेनिन बाइंड करता है। उसके बाद साइटोसिन के साथ कौन बाइंड करता है, ग्वानिन। अगेन यहाँ पे हमारा थाइमिन है तो थाइमिन के साथ क्या हो जाएगा, एडेनिन हो जाएगा। एंड सी यानी कि फिर से यहाँ पे क्या आ जाएगा, ग्वानिन आ जाएगा। तो ये हमारा सीक्वेंस बनेगा किसके लिए, आरएनए के लिए। तो यहाँ पे क्या चेंज हो जाएगा, जो पेयरिंग है एडेनिन की वो यूरेसिल के साथ होगी आरएनए के केस में। यही अगर हमें DNA में होता पूछता तो यहाँ यूरेसिल की जगह थाइमिन होता। तो क्वेश्चन में अगर हम देखें ऑप्शंस, पहला है ATCG, ये गलत होगा। दूसरा है टी टी ए जी यू, ये भी गलत होगा। तीसरा है यू ए जी ए जी, तो हमने देखा ये सीक्वेंस बन रहा है तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा। लास्ट है ए ए सी टी जी, तो ये भी गलत होगा। So the right answer of this question is option C. Hope you understood it well. Best of luck.